कि हैधलो दोस्तो सामुंदा इलेक्टोनिक्स में आपका बहुत स्वागत है हमारे पांस यहां पर देख सकते हो तो एक बीजन का 8007 मोडिल का यह काड और यहां पर यह एनके वाला है 2.6 तो दोस्तों यहां पर लिखा हुआ है देख सकते हो तो यहां पर यहां पर आड़वेर प्रोब्लम में है और यहां पर इसका तो गुट लोगो सॉफ्टरे का इसमें इस्यू है कोई भी तो अभी दोस्तों इसे मैं साइड में रख देता हूँ और इसे ले लेता हूँ और इसका डिस्प्ले भी ढूंगना पड़ेगा तो यहां पर आपको जो हमने आगे दो बोड किया था प्रोटली दस काड इसका MPG भरकाया हूँ था और उसमें से हमने चार लिया और चार का तो सॉफ्टरेवर का ही प्रोब्लम था उने इसे ही सॉफ्टरो कर दिया क्योंकि यह सबड़ेवर का टो वत आ है हुआ तो दोस्तों यहां पे शोट्टिंग दिखा रहा है तो भी यहां पे आपको मल्टिमीटर में दिखा जोटने तो यहां पे déb جं यह यहां पर जला हुआ है तो यह आइसी को पहले में यहां से रिमू कर लेता हूँ पहले मैं ने देखा ना तो यह शोटिंग दिखा रहा था अभी शोटिंग नहीं दिखा रहा तो यहां पर पहले में एरगन से इसे बाहर निकल लेता हूँ और बहार निकलने के बाद उसका जो सभी वोल्टेज है ना वो में चेक करना पड़ेगा दोस्तों तो आपी फिलाल यहां पर बहार निकल लिया है तो फिलाल यहां पर चेक करने के लिए पैनल लगा लिए अभी यहां से दिखिए ओन कर दिये अभी दोस्तों प्रोपर यहां पर ओल्टेज यहां पर आएगा तो हमें जो फाइप नवाला आईसी है ना वो दुसरा डलना पड़ेगा तो भी यहां पर स्टेप बाइस्टेप voltage को चेक कर था ओ तो ओके हैं और यहाँ पे लेकूट तो 3.3 तो ए मर्म्हक् सब्लाइग है यहाँ के दिक फिम्हक्ता अभी देखता हूं पहले तो भी दोस्तों यहां पे फिलाल मेंने दूसरा अइसी ले लिया है और यहां पे दोस्तों मैंने चेक किया तो 1.8 कई है तो बाद में देखेंगी इसे तो आइसी पहले प्रोपर इसमें इस्टोल कर लेते हैं तो अभी थोड़ा पेस्ट लगा लेता हूं तो आभ भी आइसी मंगाना चाहते हो तो हमारा कॉंटेक्ट कर सकते हो निचे डिस्क्रीशन बॉक्स में हमारा नमबर दिया है तो आप वहां से हमारा कॉंटेक्ट कर सकते हो तो जो होगा ना वो आपके सम्मी में यहां पर दिखाऊंगा दोस्तों तो अभी फिलाल IC को लगा लिया है और इसे में ठंडा होने देता हूँ और उसके बाद में आगे देखते हूँ तो यहां पर इसे थोड़ा में यहां पर क्लीम कर लेता हूँ IC को अभी आपके सामने ही यहां यहां पर देख सकते हो तो यहां पर पावर इन करता हूँ पहले में यहां पर लगा के रखता हूँ उसके बाद में ज्यादा वोल्टे जाया तो हमारा यह आइसी भी खराब हो सकता है तो अभी देखिए मैंने पावर इन कर दिया है तो 1 वोट आ चुका है दोस्तो तो अभी यहाँ पर 1.8 वोल्ट देख लेता हूँ तो यहाँ पर भी थोड़ा सा बड़ बड़ी है तो अभी मैं यहाँ पर HDMI केबल से यह चेक करता हूँ यहाँ पर भी डिस्प्ले नहीं है तो अभी दोस्तो यहाँ पर 23 स्कीन मैं आप देख सकते हो अमरा यहाँ पर पिच्चर नहीं बन रहा है तो फिलाल तो यहाँ पर वोल्टेस तो यहाँ पर 1.1 वोल्ट के करीब में प्रोपर आ चुका है तो 1.8 वोल्ट बनना चाहिए यहाँ पर आप देख सकते है यह दोस्तों यहाँ पर नहीं बन रहा है तो अभी फिलाल ओफ कर लेता हूँ ओफ करने के बाद यहाँ पर हमें चेक करना है कि यहाँ पर चोटिंग होगे रहा कुछ है या नहीं तो फिलाल तो कुछ सोटिंग नहीं दिख रहा है तो यह रेगूलेटर को अटाना पड़ेगा तो यहाँ पर देखिए यह रेगूलेटर आपके सामने अटा रहा हूँ और यहाँ पर एक बार दूसरे कार्ड में से निकल के 1.8 का रेगूलेटर दूसरा लगा के देखते हूँ तो कभी-कभी यह रेगूलेटर खराब होता है तो यहाँ पर रख दिया तो अभी दोस्तों यहाँ पर आपको दीखिए 1.8 वोल्ट यहाँ पर मैं माल करके दिखाता हूँ यह वाला यहाँ पर देख सकते हो मैं यहाँ पर दिखाई दे रहा है तो साइद आपको दीखे या न दीखे तो अभी दूसरा बोड में से पहले निकल लेता हूँ क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा तो अभी दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो मैंने दूसरा रेगुल्टर निकल लिया है तो फटा फट से इसे में यहाँ पर लगा लेता हूँ तो अभी इसे थोड़ा सा ठंडा होने देता हूँ तो अभी दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो तो यहां से ओन कर देता हूँ, यहां पे मैंने ओन कर दिया है, और यहां पे देखू तो 1.8 वोल्ट बन चुका है दोस्तों, तो अभी यहां पे हमारा डिस्प्ले आ चुका है, लेकिन टी स्कीन में कुछ नहीं आ रहा है, देख सकते हो, तो अभी दूसरा टी वे में यहां यहां पे यहां पे आप देख सकते हो, तो यह हमारा यहां पे पिच्चर आ चुका है दोस्तों, तो यह वीडियो थोड़ा ज्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए बाद में यह वाला कार है, उसका मैं वीडियो बना दूंगा, क्योंकि उसको बताई देता हूँ, सॉप्ट नॉहँ गना यहां पिच्चर नॉहां यहां स्कुलों, लियुक्तू का में यहां पर हो हो गया है, तो सोफ्ट्वेर कर लेता हूँ यहां पर अभी अपकर देता हूँ तो इप्रम आईसी को यहां से उतले तो यहां पर देख सकते हो तो अभी मैं पहले software कर लेता हूँ उसके बाद में लगा देता हूँ तो तो भी दोस्तों यहां पर software तो मैंने कर लिया है और यहां पर अभी लगा देता हूँ तो भी यहां पर लगा लिया है भी थोड़ा सा इसे ठंडा होने देता हूँ तो यहां पर IC को तो लगा लिया है तो अंदर के देखते हैं यहां पर ओन कर दिया है बूत लिखा हूँ आ चुका है तो यहां पर मैंने देखिए Smart Box का Software यहां पर इस्टोल किया है तो इसमें दोनों चलेगा वीडियो कॉन और डीडी फ्रीडिस का दोनों फिक्वेंसी है तो आप इसमें 8 भी कर सकते हो दोस्तों तो यहां पर आपको एंट्रेना सेटिंग अब आपको दिखे दिखे हो है यहां आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब जरूर करना ठेंच्यू दोस्तों वीडियो देखने के लिए